नमस्कार दोस्तों, GS Zone YouTube channel में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो हमारे artcam की सीरीज चलती आ रही है, artcam के artcam 2018 के Tip & Tricks, उसका ये पाँच नंबर का वीडियो है। चार नंबर, चार वीडियो अभी तक हमने बनाए हैं, उसके अगर वीडियो आपने नहीं देखे तो आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो आप लोग देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद में ये ऊपर के मेनू हमने सब देखे थे, बाकी सब थ्री के मेनू है, उसके बाद में टू के मेनू है। पहले हम टू का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको क्लियर करवा लेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बनेगी, पाँच मिनट की वीडियो बनेगी, उसके अंदर भी हम समझाने की कोशिश करेंगे। तो उसके आगे जैसे वीडियो बनती जाएंगे, लेकिन पाँच छः मिनट के ऊपर वीडियो नहीं बनेगी, क्योंकि देखने के लिए आदमी लोग बोर हो जाते हैं, इसकी वजह से बड़ी वीडियो बना के फ़ायदा नहीं है, शॉर्ट वीडियो बनाएंगे तो बेटर रहेगा। ये सब जो लेफ्ट साइड के जितने भी ऑप्शन है ये टू डी के ऑप्शन है, यहाँ तक लेकर ये सिलेक्शन टूल से लेकर यहाँ तक जो भी आपका क्रिएट वेक्टर टेक्स्ट तक जहाँ तक आता है, ये सब टू डी के ऑप्शन है। तो टू डी के ऑप्शन पहले हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे लाइन क्रिएट होता है, क्रिएट पॉलीगॉन, ठीक है। उसके बाद में ये होता है क्रिएट राइट एंगल, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से होता है क्रिएट सर्कल, ये होता है क्रिएट पॉलीगॉन्स। क्रिएट पॉलीगॉन में दो ऑप्शन है, एक तो आप स्टार क्रिएट कर सकते हो और दूसरा आप हेक्सागन क्रिएट कर सकते हो। उसके नीचे आता है आर्क का ऑप्शन, उसके बाद में टेक्स्ट कैसे लिखा जाता है। सबसे पहले हम लोग राइट एंगल का ऑप्शन लेंगे। यहाँ पे राइट एंगल, राइट एंगल में दो ऑप्शन आता है, एक राइट एंगल एक स्क्वायर, ठीक है। तो अभी आपको कौन सा चाहिए, मतलब आपको कौन सा क्रिएट करना है, ठीक है। अगर आप हम लोग इधर नीचे आते हैं साइज में, इसकी साइज हम लोग डाल देते हैं, विड्थ डालते हैं इसकी 500 और इसकी जो हाइट है करते हैं 300, तो ये हो गया अपना राइट एंगल क्रिएट हो गया। यहाँ पे क्रिएट करवा देते हैं, राइट एंगल क्रिएट हो गया। अगर स्क्वायर क्रिएट करना चाहते हैं तो स्क्वायर यहाँ पे जाके, सॉरी यहाँ पे क्लिक किया, स्क्वायर क्रिएट करना है तो 500 बाय 500 आप डालते हो तो यहाँ पे ये स्क्वायर क्रिएट हो जाएगा। दोनों में डिफरेंट है, राइट एंगल और स्क्वायर में दोनों भी डिफरेंट है। स्क्वायर ऐसा होता है जिसकी चारों बाजू सेम है तो उसको स्क्वायर बढ़ते हैं, राइट एंगल को उसकी हाइट या विड्थ दोनों में से दोनों की साइज चेंज होती है, उसको हम लोग बोलते हैं राइट एंगल, ठीक है। मोस्ट ऑफ राइट एंगल में क्या होता है, हाइट कम होती है, विड्थ ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये दोनों का डिफरेंट ये हो गया। अभी हम दोनों इसको डिलीट कर देते हैं और उसके ऑप्शन में जाके हम लोग स्क्वायर ले लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 500 बाय 500 का स्क्वायर हम लोग यहाँ पे क्रिएट करते हैं, 500 बाय 500, ठीक है। उसके नीचे आता है कॉर्नर का ऑप्शन। अगर हमें ये जो स्क्वायर हमने लिया है इसके कॉर्नर अगर आपको राउंड करना है तो यहाँ पे उसका ऑप्शन है कॉर्नर्स का, रिड्यूस कॉर्नर। कितना एम एम का रेडियस करना है, समझ लो 100 एम एम का रेडियस करना है तो 100 एम एम का रेडियस इस तरह का हो जाएगा, ठीक है। आप अगर 150 का रेडियस करना चाहते हैं 150 का रेडियस भी हो जाएगा। ये 250 का अगर रेडियस हम लोग लेते हैं तो वो डायरेक्टली सर्कल बन जाएगा, क्योंकि साइज ये इसकी 500 बाय 500 500 का हाफ होता है 250 mm, ठीक है। तो हम समझ लो इसकी हाई, इसकी राउंड करते हैं हम लोग, कॉर्नर रेडियस राउंड करते हैं 100 का, ठीक है। ये बन गया बाहर से। अभी यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है इन्वर्ट कॉर्नर, आप अंदर से भी उसको राउंड करवा सकते हैं। इसको हम क्रिएट करवा देते हैं, ठीक है। दूसरा और ले लेते हैं, यहाँ पे नीचे जाते हैं, इसकी साइज भी 500 बाय 500, यहाँ पे साइज 500 बाय 500। पहले हम लोग बाहर से कॉर्नर लिए थे, यहाँ पे 100 डाल देते हैं, ये बाहर से आगे इन्वर्ट पे क्लिक कर देते हैं, कॉर्नर अंदर से बनेंगे, ठीक है। इसको क्रिएट कर दिया, ये अंदर से कॉर्नर बनेंगे। अंदर से कॉर्नर बनने के बाद इनको मैं दोनों को ऊपर ले लेता हूँ, ठीक है। और एक स्क्वायर क्रिएट करता हूँ मैं यहाँ पे 500 बाय 500 का, 500 500, ठीक है। आपने ये देख लिया कॉर्नर रेडियस, इनसाइड आउटसाइड, ये दोनों चीज़ देख ली। यहाँ पे आता है सेंटर पॉइंट। आप अगर मैन्युअली सेंटर पॉइंट सेट करना चाहते हो तो वैल्यू डाल के यहाँ पे सेंटर पॉइंट आप डालते हो तो वहाँ पे वो खड़ा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आता है रोटेशन एंगल। अभी ये जीरो डिग्री रोटेशन है, अगर आपको 45 डिग्री रोटेट में करना है तो इस तरह का 45 एंगल इसमें एंगल में रोटेट हो जाएगा, रोटेशन हो जाएगा। आप अगर इसको करते 60 डिग्री में तो 60 डिग्री में क्रिएट हो जाएगा। आप अगर चाहते हो इसको नहीं, ये 45 डिग्री में हो तो 45 डिग्री में यहाँ पे ये क्रिएट करते ही क्रिएट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये जो हमारा जो राइट एंगल है, राइट एंगल के दो ऑप्शन है, एक राइट एंगल, एक स्क्वायर क्रिएट करना, और स्क्वायर के अंदर और राइट एंगल के अंदर जो भी ऑप्शन है ये राउंड करने के इन्वर्ट राउंड, उसके बाद में ये आउटर राउंड, एक इन्वर्ट राउंड है, उसके बाद में ये है रोटेशन का, तो रोटेशन हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके बाद में इसकी साइज़ अगर आपको चेंज करनी है, अभी इसकी तो साइज़ आपने 500 बाय 500 क्रिएट कर ली है, अभी इसकी साइज़ आपको चेंज करनी है तो आप क्या करें, सीधा दोनों को सिलेक्ट कीजिए, यहाँ पे ट्रांसफॉर्म टूल है, ट्रांसफॉर्म टूल में जैसे ही चले जाते हैं यहाँ पे साइज़ आता है स्केल एंड साइज़, तो स्केल एंड साइज़ को आप यहाँ से चेंज करवा सकते हो। नेक्स्ट वाले में वीडियो में बताऊंगा कि साइज़ को कैसे चेंज करते हैं, स्केलिंग करते हैं, वो आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में आपको बताऊंगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो GS Zone चैनल को ज्वाइन कीजिए, Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, Share कीजिए। Thank you, thank you so much.